हाय दोस्तों, व्लॉग की स्टार्टिंग से पहले मैं आपके साथ में कुछ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आपको भी कपड़े चाहिए, स्वेटर चाहिए या फिर जैकेट चाहिए, विंटर वियर से रिलेटेड कपड़े हो, पार्टी वियर से रिलेटेड कपड़े हो, चाहे वो लेडीज़ के लिए हो, चाहे वो जेंट्स के लिए हो या फिर बच्चों के कपड़े हो, या फिर हमारे घर पे जैसे ये बेड वगैरह की चादर वगैरह होती है, वैसे कुछ कपड़े चाहिए या फिर होम डेकोरेशन से रिलेटेड कुछ सामान चाहिए, तो आप ये सब कुछ खरीद सकते हो मेरा लिंक से। और मेरा लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो एक बार ज़रूर विजिट करें।
हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? अभी शाम हो रखी है और मम्मी जो है ये इसको नंदी को आटा डालने के लिए जा रही है, क्योंकि जो आटा है वो पुराना हो गया था। ये बाजरे का पिसवाया था हमने अलग से, तो दस पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गए थे और इसमें जो है खट्टी खट्टी स्मेल आने लग गई थी। कल रात को जब रोटियां बनाई मम्मी ने तो उसमें मतलब स्मेल सी आ रही थी और ज़्यादा कड़वाहट लग रही थी, तो इस वजह से है ना बाहर डाल दिया और ये खा लेगा अब। और ये थैला जो है ये मिल गया हमको, हमें मिल नहीं रहा था काफ़ी दिनों से। दूध लेके जब हम आए तो वापस आते ही ये जो अंगीठी है ये हमने जला ली थी। और आज घर पे मतलब दाल चावल बने हैं, क्योंकि किसी का मन तो था नहीं रोटी खाने का, तो मम्मी ने सोचा कि दाल चावल ही बना लेते हैं, क्योंकि भाभी भी थोड़ा बहुत चावल खा लेगी, तो इस वजह से मम्मी ने दाल छोक दी और चावल जो है वो गैस पे रख रखे हैं ताकि वो जल्दी से बन जाएं। तो इसने है ना हफ्ते भर से सबके नाक में दम कर रखा है हमारे, क्योंकि ये रात को तो सोती नहीं है और दिन में पूरे दिन सोती है। तो जब ये रात को जागती रहती है तब ये पूरी रात मतलब चिल्ला चिल्ला के रोती है। और मतलब इसके जो मम्मी है वो तो मतलब परेशान रहती है, क्योंकि वो बेचारी उठी रहती है और इसको मतलब बहलाने के लिए इसके साथ में मतलब बातचीत करते रहो तो तो ये खुश है, नहीं तो मतलब फिर ये रोने लग जाती है। तो इसको बातचीत करने वाला कोई ना कोई आदमी चाहिए इसके साथ।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, हमने और तो काम ऊपर का तो कर लिया है, छोटा मोटा बाबू को नहलाई है, ये उसके कपड़े पड़े हैं, क्या करें मशीन में धोएंगे उसके कपड़े, हाथ से तो धुलते नहीं, बड़े जाता है। <laughs> और वो रो रही है, कपड़े पहनते हैं अपनी मम्मी के पास। और बाद में मैं नहाऊंगी, फिर मैं नहाने के बाद में फिर रसोई में कुछ घुसेंगे, कुछ काम करेंगे। सुबह का तो मैंने कर दिया इनका नाश्ते वास्ते का तो, और बाद में करूँगी नहा धो के फिर भगवान के भोग लगेगा।
अरुण, एक कमेंट आया तो कि भाई आपके जो भैया हैं वो क्या काम करते हैं?
हम्म।
के काम करा तू?
<laughs> बता दे।
तू बता, मन्ने के फिर तू के काम करा, पूरे दिन बैठा रहा उठे।
मैं पूरे दिन लैपटॉप पे बैठ के, लैपटॉप नहीं चेयर पे बैठ के लैपटॉप पे काम करता हूँ। और काम क्या करता हूँ, मैं रिसर्च करता हूँ जीनोम के ऊपर कंप्यूटर साइंस के थ्रू। और उसके अलावा एक कंपनी में जॉब करता हूँ जहाँ पे मैं फुल स्टैक डेवलपर हूँ, जिसमें पीएचपी भी यूज़ करता हूँ, पाइथन भी करता हूँ बैकएंड के लिए, फ्रंट एंड के लिए रिएक्ट जेएस, वू जेएस और नॉर्मल जे क्वेरी और जावास्क्रिप्ट वगैरह ये सब चलता है। और मैं क्या करता हूँ, और वहाँ बैठा बैठा मैं अपनी और कुछ भी चीज़ें पढ़ता रहता हूँ उसके अलावा, बस यही काम, घूमने के वीडियोस देखता हूँ।
दूसरी थैली में डाली है मेरे रहने दी।
दूर छोड़ के
तो आज हमने वो कर दिखाया।
कल जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने आपको ये बताया था कि हमने एक चूही देखी है इस घर के अंदर, क्योंकि इस घर के अंदर जब से हम रहने के लिए आए हैं तो कोई भी चूही चूहा कोई भी नहीं था, मगर परसों मैंने देखी और आज जो है ये चूही बाथरूम में घुस गई थी। तो हम दोनों भाई बात कर रहे थे बाहर, तो मैंने देख ली थी, तो हमने बाथरूम का गेट बंद किया और अरुण है इसने मतलब थैली पहन के हाथ में और इस चूही को पकड़ लिया। तो ये एक बार तो मेरे मतलब कमर के ऊपर चढ़ गई थी, फिर बाद में मतलब ये नीचे गिर गई, मगर इसने जैसे तैसे करके इसको पकड़ लिया। और ये जो है हाथ में इसने पकड़ रखी है तो इसको काफ़ी गिलगिली सी लग रही है, और इसके जो पंजे हैं छोटे छोटे वो मतलब खुजली टाइप करते हैं। तो अभी जो है हम इसको पीछे वाले प्लॉट में फेंक देंगे। तो ये इससे होता कुछ नहीं है कि कहीं आप लोग ये सोचो कि इससे ये मर जाएगी, तो चूही और गिलहरी ये मतलब मरते नहीं हैं, ये इनको भगवान ने मतलब इसी तरीके से बनाया है कि ये मतलब ऊपर से गिर जाता है तो इनको चोट लगती नहीं है। और ये इधर घास भी है तो इस वजह से मतलब इसको चोट लगी नहीं है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाया है, क्योंकि इनकी बॉडी जो है फ्लेक्सिबल होती है। और अभी जो है मम्मी खाना डाल रही है। और एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे जब से मतलब रेनू की शादी हुई है उसके मतलब दस बारह साल हो गए होंगे उसकी शादी को, और आरती की शादी को तीन साल हुए हैं। तो मेरी ये दोनों बहनें जो हैं ये मतलब रेडियो जॉकी का काम करती हैं हमारे घर पे। रेनू जो है वो मतलब सुबह पहले मतलब सुबह हम उठते नहीं है ना, उससे पहले मतलब रेनू फ़ोन कर लेती है मम्मी को गुड मॉर्निंग बोलने के लिए, और रात को सोने से पहले आरती फ़ोन करती है। और बीच में इनके चार पांच बार फ़ोन आ ही जाते हैं, कभी किसी का कभी किसी का, मतलब इन्हीं दोनों में से। और कभी-कभी हम बात करते हैं तो
कॉन्फ्रेंस कॉल कर लेते हैं तो उससे बातचीत कर लेते हैं। अगर हमें भी ज्वाइन करना हो मम्मी को और इनकी कन्वर्सेशन को तो ये हमें भी कन्वर्सेशन में इन करके बातचीत करने लग जाती हैं। जब मैं बाहर नौकरी वगैरह करता था कभी तो अरुण भी मतलब इधर रहता था नानी के पास में तो हम चारों बहन भाई जब बातचीत करते थे तो हम एक दूसरे की कॉल पे ऐसे कॉन्फ्रेंस से ही बात करते थे। और आज जो है मम्मी ने ये गाजर की सब्ज़ी बनाई है और जो हमने घी निकाला था कल,
उसमें तो कुछ लस्सी बनी थी तो वो जो लस्सी है वो साथ में मतलब काफ़ी टेस्टी लग रही थी इसके।
एक ओ टी पी और एक ही आया दो आए?
एक ही आया भाई।
चार सौ छियासी पाँच सौ बारह। ठीक है भाई ले जाओ।
तो मेरी बड़ी बहन ने ना कुछ गिफ्ट्स वगैरह भेजे हैं तो ये लगभग रोज़ ही आ रहे हैं। तो आज मतलब शायद कंप्लीट हो जाए तो मैं आपको एक वीडियो बना के इनकी टारगेटेड वो दिखाऊंगा और वो शायद रेनू के ही चैनल पे मतलब पब्लिश होगी तो आप देख लेना कि क्या क्या मंगवाया है हमने। और अभी हम जा रहे हैं दूध लेने के लिए और जो मेरी पैर हैं वो मतलब मैंने जो लेग्स की एक्सरसाइज की थी उससे जो पैरों की जो मसल्स हैं वो टूट जाते हैं और वापस से जब बनते हैं तो वो थोड़े से बड़े बनते हैं। तो मसल्स है ना वो तोड़ने चाहिए और वो मतलब एक्सरसाइज के ज़रिए ही टूट सकते हैं। तो आप कभी भी मतलब कोई भी एक्सरसाइज वगैरह करते हो, चाहे वो मिट्टी डालना ही क्यों ना हो तो हाथ पैर दर्द करने लग जाते हैं तो वो हमारी मसल्स टूटती हैं।
क्या ढूंढो छो? मैं दिन में रोनी रात में सोनी ढूंढू छूं। और मैं ये छोरी रोवे घणी से।
तो जो ये श्री है ये रात को मतलब जैसे सोती नहीं है, रोती रहती है और दिन में मतलब सोती रहती है। तो इस वजह से है ना हमारे इधर झाड़ा वगैरह लगाए जाते हैं और नज़र हो जाती है तो भी झाड़ा लगाए जाते हैं। तो ये एक झाड़ा ही है और जिससे ये मतलब रात को सो सके और दिन में मतलब जाग सके। तो मम्मी झाड़ा लगा रही है और ये ऐसे लगाया जाता है कि सात बार ऐसे मतलब बैठ के ऐसे चक्कर निकाले जाते हैं और पूछता रह, पूछती रहती है मम्मी को भाभी कि क्या ढूंढ रहे हो, और मम्मी हर बार यही रिप्लाई देती है कि मैं दिन में तो सोवनी मतलब दिन में रोवनी और रात को सोवनी ये ढूंढ रही हूँ। तो मतलब दिन में जो बच्चा जागता रहे और रात को मतलब सोता रहे। तो ये उसी हिसाब का झाड़ा है दोस्तों। अगर आपके घर में भी ऐसे बच्चे हैं जो रोते ज़्यादा हैं तो उनके लिए आप ये लगा सकते हो झाड़ा, उससे शायद ठीक हो जाए। और एक बार में ठीक ना हो तो मतलब अगले जो दिन है वो फिर से लगा के देख लो, तो इससे मतलब लगभग सही हो जाता है बच्चा। ये ऐसा मानते हैं, मेरे को पूरा कंफर्म नहीं है। तो आपको भी पता हो ऐसे ही कुछ झाड़ा तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना, और अगर आपने ये किया हो तो भी बताना। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो वो भी कर लेना। तो मिलते हैं नए व्लॉग के साथ में। बाय बाय।
हे भगवान, देख ले बिनु ही सुती से। हिंदुस्तान जिंदाबाद,
पूरी रात नहीं रखा फिर हमने।
हिंदुस्तान जिंदाबाद।
उठ जा बेटा थोड़ी बहुत देर तो। लो अर्जुन उठाओ, आधा पौना घंटा उठे तो क्यों मैं तो सो गया।
ऐसा वो कर दो,
ये क्या थी
ऐसा जो ये गाल है ना, ऐसे ऐसे करो दोनों दोनों साइड में।
बेटा? बेटा उठ जा, क्यों फर्क पड़ा ना। मारे भी तो कित मारे, गंदी बच्ची गंदी बच्ची। ई ई उठ जा उठ जा। <laughs>